अगर आप लोगों ने अपनी YouTube video बनाने के लिए किसी का कंटेंट यूज किया है और आपकी वीडियो पर कॉपीराइट आ जाता है तो आप अपनी वीडियो से कॉपीराइट कंटेंट को कैसे रिमूव कर पाएंगे। एक छोटा सा एग्जांपल की बात करते हैं। आपने लेट्स सपोज तीन मिनट की वीडियो बनाई, उस तीन मिनट की वीडियो के अंदर आपने जो है एक मिनट का कंटेंट किसी दूसरी की वीडियो का यूज किया। जैसे हम लोग जब कवर सॉन्ग बनाते हैं तो हम लोग कुछ क्लिप्स ले लेते हैं सॉन्ग्स की, या अगर हम लोगों ने किसी कॉमेडी वीडियो को बनाया, उस कॉमेडी वीडियो में से हमने पंद्रह या बीस सेकंड की कोई क्लिप ले ली किसी दूसरे के वीडियो की और उस पर्टिकुलर वीडियो में आपका कॉपीराइट आ गया। तो ऐसे केस में आप कॉपीराइट को वीडियो से कैसे रिमूव करेंगे, ये वीडियो मैं उसके ऊपर बनाने जा रहा हूं। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel, this side Rajeev Anand. तो चलिए इस वीडियो में आप बात करते हैं। देखिए, इस वीडियो में सबसे खास बात क्या है कि अगर आपकी वीडियो में कॉपीराइट कंटेंट आएगा तो कॉपीराइट कंटेंट को आप लोग कैसे रिमूव करेंगे, उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने यूट्यूब चैनल की वीडियोस पर जाना है। जितने भी वीडियोस आपके सामने होंगे यूट्यूब चैनल की, आप सबसे पहले ये देखिए आपके किस वीडियो पर कॉपीराइट आया है। जब आपको पता लग जाए कि आपको इस वीडियो पर कॉपीराइट आया है, यहाँ पर जो रिस्ट्रिक्शन सेक्शन आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको कॉपीराइट मेंशन हो जाएगा। कॉपीराइट आने के बाद अगर आपको लग रहा है कि आपने किसी वीडियो क्लिप का 25 सेकंड या 30 सेकंड की कोई क्लिप यूज किया और उस क्लिप का कॉपीराइट आया है, तो आपको पूरी वीडियो डिलीट करने की जरूरत नहीं है। आप बीच में से वो कॉपीराइटेड कंटेंट है उसको भी रिमूव कर सकते हैं YouTube Studio के अंदर। तो वो कैसे होगा, जैसे सपोज कीजिए अगर आपकी, जैसे इस वाली वीडियो पर अगर मान लीजिए मेरा कॉपीराइट आया है, तो मैं इसके एडिट सेक्शन में चलता हूं, डिटेल सेक्शन में। जैसे ही मैं डिटेल सेक्शन में गया, इस डिटेल सेक्शन के अंदर देखिए यहाँ पे तीसरे पर आपको, मैं आपको आपको प्रॉपर बड़ा करके दिखाता हूं। देखिए आपको यहाँ डिटेल, एनालिटिक और यहाँ पर ये थर्ड एडिटर दिख रहा है। हम एडिटर पे चलते हैं और ये है यूट्यूब का एडिटर। इस यूट्यूब के एडिटर के अंदर आप सिंपली आपको जहां पर भी जाकर सपोज कीजिए आपका कॉपीराइटेड कंटेंट सपोज पंद्रह सेकंड के बाद से लेकर, जैसे मान लीजिए मेरा कॉपीराइटेड कंटेंट है, देखिए यहाँ टाइट यहाँ पर प्रॉपर दिखेगा आपको। मुझे यहां से अगर वीडियो trim करनी है तो मैंने सिंपली trim पे सेलेक्ट किया और यहां से इसको स्प्लिट कर दिया। नेक्स्ट पॉइंट जो भी है, मैं अपना नेक्स्ट पॉइंट पर गया और मैंने इसको यहां पर स्प्लिट कर दिया। अब देखिए मैंने दोनों जगह स्प्लिट कर दिया। अब इन दोनों पोर्शन को मैं बीच में से जो है वो कट कर सकता हूं। तो ये कट करने से क्या होगा, जो वीडियो का कॉपीराइटेड कंटेंट है, देखिए ये आप यहां से बड़ा जूम करके भी देख सकते हैं आराम से, एक एक सेकंड के टाइम पर ये जूम को मैंने छोटा कर दिया। आप यहां पर प्रॉपर वीडियो को स्प्लिट करके उसमें से कॉपीराइट जो कंटेंट है उसको जो है रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी वीडियो में कहीं पर ब्लर इफेक्ट डालना भूल गए हैं तो आप ऐड, ऐड ब्लर इफेक्ट भी कर सकते हैं। ये ऐड ब्लर ऑप्शन है, आपको जिस भी ऑप्शन पर जाकर YouTube Studio में एडिटर में और ब्लर ऑप्शन यूज कर रहे हैं तो वहां पर आप जाकर ब्लर ऑप्शन यूज कर सकते हैं।
ये देखिए आप प्रॉपर ब्लर ऑप्शन यूज कर पा रहे हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई ऑडियो ऐड करना है तो देखिए यहाँ ऑडियो सेक्शन है। ऑडियो सेक्शन में जाकर आप यूट्यूब का के अंदर जितने भी ऑडियोज हैं उन ऑडियोज को भी अपने ऐड कर सकते हैं वीडियो एडिटर में। ये पूरा YouTube Studio का एक ऐसा ऑप्शन है एडिटर का, जहां पर आप वीडियो अपलोड करने के बाद भी अपनी वीडियो में अगर काफ़ी सारे चेंजेस करना चाहें, कॉपीराइट कंटेंट रिमूव करना चाहें, ब्लर इफेक्ट उसके अंदर ऐड करना चाहें, या ऑडियो उसके अंदर ऐड करना चाहें, या प्रीवियस कोई ऑडियो है इसको रिमूव करना चाहें, ये सब कुछ जो है वो आप YouTube Studio के एडिटर में जाकर फाइनली कर सकते हैं। और ये सब कुछ करने के बाद आपको फाइनली सेव पे क्लिक करना है, ताकि जितने भी आप लोगों ने चेंजेस किए हैं अपने वीडियो के अंदर अपना कॉपीराइट कंटेंट रिमूव करने के लिए, या कोई नई आपने ऑडियो ऐड की हो, या आपने कहीं पर कोई ब्लर इफेक्ट यूज किया हो, तो ये सारे चेंजेस करने के बाद आपको फाइनली सेव पे क्लिक करना है, ताकि आपके वीडियोस में सारे के सारे सेव जो है वो पॉसिबल हो जाए और आपकी यूट्यूब वीडियो से कॉपीराइट कंटेंट रिमूव हो जाए। अगर आप ऑडियो ऐड करना चाहते हैं तो नया ऑडियो ऐड हो जाए, और अगर आप कुछ ब्लर इफेक्ट डालना चाहते थे वो ब्लर इफेक्ट भी आपकी वीडियो पर आ जाए। So thank you so much for watching this video.